अच्छी बारिश के लिए पूजन अर्चन किया गया पूरे प्रदेश में जहां अच्छी बारिश का दौर चल रहा है वहीं जौलपुर जिले से इंद्र देवतार उठे हुए हैं अच्छी बारिश के लिए पूजन अर्चना की गई और अप्रावतना की गई कि जल्दी अच्छी बारिश हो ताकि गर्मी से निजात मिले और किसानों को भी परिशानी उनकी दूर हो पूजा पाट किया तो ज़िए बहुत पूजा कर developments करते हैं आज मैं दुरण सब तını करा आया है अपना तो अपने जितने पंडित जिए इनके दवारा करा और सभी अच्छे पंडी जी हैं अब मैं क्या बोलू सभी ने बहुत ची पूजा करी है और इश्वर्ट से कामना करते हैं कि आगे सब के लिए अच्छा ही होगा जो भी होगा इति बर्षा के लिए अब यही आगए लयका करते हैं यह दो पूजा पाटो होोगा और इसका दूफल मिले हैं है भी नर वद तुम जगत माता नर वद तुम जगत पिता नर वदते तुम जगत धात्रे मानौर गट आये ना मोहां मा जगजनी की हम लोग सभी गुप्त नुरात्री में आराधन कर रहे हैं जिसमें यह कामना कर रहे हैं बिश्टु कल्यान के लिए कि हमारी संसकार धानी अन्य छेत्वों में जल की विरस्टी के लिए भगवती से प्रार्तना एवं परण द्युता से पूजन अर्चन कर रहे हैं कि हमारी संसकार धानी में पूरी विश्ट में संदर जल की विरस्टी हो जल की विरस्टी होगी तो अन्य पूर्णा मा की करपा होगी जन जन में अन्य पूर्णा की करपा वरसाई आए पंडित राम भजन के बारी शिर्शक्ति मंदरी जग्दंबा का लोगा इस संस्रस्ति के सारे प्राणियों का जन्म और उनका निर्वाहन जलसे ही संभव है अतह नगर में और इस देश में सम्यक वरस्ति हो इसके लिए ब्राम्भनों के द्वारा माता प्रकृति का आराधन कार्य किया जा रहा है हमारा विश्वास है इस पूजन से इस यग्य से इस नगर में और देश में सम्यक वरस्ति होगी जय माता की पंडित सुबूत प्रतुत्रपाथी जोलपुर से आशीश बातरी की रपोर्ट